ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको चार राशियों के बारे में जानकारी दूंगा। यह चार राशियां बहुत ही शुभ और लकी रहने वाली हैं। इन चार राशियों को पुत्र प्राप्ति का भगवान शिव ने दिया है वरदान। बहुत ही अच्छा शुभ योग इनका बन रहा है। प्रति सोमवार की सोमवार को भगवान शिव की पूजा जरूर करें, भगवान शिव के सामने नारियल अर्पण करें, उसका प्रसाद ग्रहण करें, जिससे पुत्र प्राप्ति का आपको आशीर्वाद मिलेगा। आज मैं आपको चार ऐसी राशियां बता रहा हूं जो बहुत ही लकी हैं। ग्रहण का बहुत ही अच्छा शुभ योग बन रहा है। इन चार राशियों के पंचम भाव में पुत्र योग बना हुआ है, तो निश्चित रूप से ही भगवान शिव की कृपा से इनका जरूर ही पुत्र योग बना हुआ है और पुत्र की मनोकामना, संतान की मनोकामना पूरी होगी। प्रत्येक दंपति का यह स्वप्न होता है कि शीघ्र से शीघ्र उन्हें पुत्र और पुत्री दोनों की प्राप्ति हो, जिससे उनकी फैमिली अच्छी रहे, गृहस्थ जीवन अच्छा चले, किसी भी प्रकार की कोई परेशानी ना आए। ग्रहण का जब शुभ योग बनता है तब संतान प्राप्ति के योग बनते हैं। इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें और कुंडली जरूर दिखाएं, कुंडली चेक जरूर कराएं। अगर कुंडली नहीं है तो राशि के हिसाब से आप ये राशिफल जान सकते हैं। इसमें नाम के हिसाब से राशिफल बताया गया है, यानी जो नाम से राशि बनती है, चाहे वो के कुंडली के नाम से बने या सादा नाम से, नाम के हिसाब से राशिफल इसमें बताया गया है। और चार ऐसी राशियां जो बेहद ही शुभ रहने वाली हैं। सबसे पहली है vrashabh rashi. vrashabh rashi में चतुर्थ ग्रह योग जो बहुत ही शुभ है। इस राशि का भाग्य बदलेगा और इस राशि के ऊपर विशेष ग्रहण की कृपा होने की वजह से स्वास्थ्य में भी लाभ, धन में भी लाभ और संतान प्राप्ति के शीघ्र ही योग बनेंगे। दूसरी जो राशि है वह है Tula Rashi. Tula Rashi के पंचम भाव में गुरु का गोचर है kumbh rashi में, और पंचम भाव में गुरु का गोचर, गुरु कारक है इसके, तो निश्चित रूप से पुत्र की प्राप्ति होती है और संतान प्राप्ति के योग बनते हैं। जिनके घर में अभी तक संतान पैदा नहीं हुई है या जिन दंपति को संतान सुख नहीं मिला है, शीघ्र ही उनको संतान सुख मिलेगा Tula Rashi वालों को। सफलता के साथ साथ विद्या क्षेत्र और शादी के भी योग बनेंगे। जिनके शादी के योग नहीं बन पाए थे, संतान प्राप्ति के साथ साथ में शादी के योग भी बनेंगे। विद्या क्षेत्र भी बहुत ही अच्छा रहेगा, क्योंकि गुरु जिन पर मेहरबान हो तो विद्या क्षेत्र में भी वह सफलता हासिल करते हैं। तीसरी जो राशि है वह बहुत ही शुभ और लकी राशि रहने वाली है, वह है मकर राशि। मकर राशि के पंचम भाव में सूर्य, बुध, शुक्र और राहु का गोचर है, जो बहुत ही शुभ माना जाएगा और इस राशि को शीघ्र ही संतान सुख मिलेगा। साथ ही भूमि जायदाद का भी लाभ मिलेगा, परिवार में खुशी रहेगी, लेकिन शीघ्र कोई परेशानी भी आ जाएगी, इसलिए विशेष रूप से ध्यान रखें, क्योंकि राहु साथ होने से और शुक्र साथ होने से गृहस्थ जीवन में मुसीबतें, मुश्किलें खड़ी हो सकती हैं। इसलिए विशेष रूप से आपको सावधानी के साथ साथ में कार्य करना है। कोई परेशानी आपको ना आए किसी भी प्रकार की। जो भी कार्य करें घर वालों की सहमति के साथ ही करें, किसी दूसरे की बातों में आकर के कार्य नहीं करना है। स्वास्थ्य का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है, खान पीन का ध्यान रखना है। गलत खान पीन के कारण स्वास्थ्य में परेशानी आ सकती है। चौथी जो राशि है वह बहुत ही भाग्यशाली राशि है दोस्तों, वह है kumbh rashi. kumbh rashi बहुत ही लकी है और kumbh rashi के संतान धन प्राप्ति के योग हैं। पंचम भाव में मंगल का योग जो बहुत ही शुभ है और पुत्र प्रदान करेगा, यानी पुत्र प्राप्ति के योग बने हुए हैं। साथ ही मान सम्मान, प्रतिष्ठा, नौकरी और धन प्राप्ति के भी बहुत ही अच्छे योग हैं। तो ये चार राशियां बहुत ही लकी रहने वाली हैं। भगवान शिव की कृपा से चार राशियों के प्रत्येक कार्य संपन्न होंगे, लेकिन ध्यान रखें अपने स्वास्थ्य का और गृहस्थ जीवन को संभाल करके चले, किसी की भी बातों में आकर के कोई भी गलत कदम नहीं उठाना है। तो मुझे उम्मीद है आपको ये चार राशियों का राशिफल बहुत ही अच्छा लगा होगा। तो जिनकी भी ये राशि है शीघ्र ही उनकी मनोकामना पूरी होगी और उनके घर में खुशहाली आएगी। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे सबको पता चल सके, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बगल में बेल आइकन बटन को दबाएं हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। ओम नमः शिवाय।